Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जनरेटर वर्सेस लिस्ट के बारे में। तो दोनों में से कौन सा बेहतर, कौन सा अच्छा है, तो वो चीज़ हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे मेमोरी यूसेज। तो जनरेटर को भी यूज़ करेंगे, जनरेटर कॉम्प्रिहेंशन को वो कितना मेमोरी लेता है एक प्रोग्राम को रन करने के लिए। लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन को भी यूज़ करेंगे और उसको रन करेंगे तो वो मेमोरी कितना लेता है जो कि एक प्रोग्राम को रन करने के लिए। और दोनों के बीच में टाइम कंपेरिजन करेंगे तो देखिए जनरेटर अच्छा है कि लिस्ट अच्छा है। तो काफ़ी सारे वीडियो मैंने जनरेटर के ऊपर ऑलरेडी बनाए हुए हैं, चार पाँच वीडियो बनाए हुए हैं, जो कि जनरेटर क्या होता है, एक बार स्पेस लेता है, बाद में कुछ चीज़ नया आप रन करते हो जनरेटर का तो वो पीछे का स्पेस डिलीट करता है, उसी स्पेस पे दूसरे को ओवरराइट करता है। मतलब तो इधर आप मेमोरी के अंदर कोई चीज़ डिक्लेयर कर रहे हो जनरेटर के थ्रू, तो बाद में फिर वही ओवरराइट होते रहता है, तो जिससे मेमोरी स्पेस बहुत ही कम यूज़ होती है और बहुत ही स्मूथली हमारा जो कि प्रोग्राम रन करता है। तो चलो हम सबसे पहले एक नॉर्मल सा लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन का प्रोग्राम बनाते हैं, उसको हम रन करते हैं। और इधर आप देख सकते हो बगल में मैंने टास्क मैनेजर ओपन करके रखा है, तो कितना मेमोरी हर प्रोग्राम यूज़ करता है वो हमें दिखेगा। तो वीएस कोड स्टूडियो कितना रन करने में एक प्रोग्राम को ले रहा है वो हमें देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन का प्रोग्राम रन करेंगे। तो इधर मैं लिखता हूँ नंबर, उसके अंदर मैं जो कि लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन को यूज़ करूँगा, तो इधर मैं कंडीशन लगा दूंगा। तो इधर मैं नम नाम का जो कि वेरिएबल ले लेता हूँ, उसको जो कि हम क्यूब कराएंगे। तो इधर मैं क्यूब कराऊंगा। तो अब ये क्यूब कहाँ से कहाँ तक कराऊंगा, इधर मैं लिखूंगा फॉर नम इन, बाद में फिर मैं रेंज लिखूंगा, रेंज हमारा जो कि 50 लाख तक मैं ये क्यूब कराऊंगा। तो ये देख सकते हो ये मैंने लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन को यूज़ करके मैं जो भी नंबर है सभी का क्यूब कराऊंगा। इसे मैं प्रिंट नहीं करूंगा, प्रिंट करूंगा तो बहुत ही लंबा चौड़ा आउटपुट आ जाएगा। तो इसे सिर्फ हम रन करेंगे। अब मैं इसे सेव करता हूँ, सेव करके बाद में देख सकते हो इधर मैं मेरा फाइल का नाम लिखता हूँ, मैंने फाइल का नाम लिखा। अब मैं मेरे टास्क मैनेजर के अंदर वी एस कोड सर्च करता हूँ तो ये हमें वी एस कोड मिल गया एकदम नीचे। तो आप देख सकते हो अभी हमारा जो कि मेमोरी यूज़ हो रहा है 571 एम बी का मेमोरी यूज़ हो रहा है। पीछे के जो पहले कंप्यूटर तो इतना मेमोरी नहीं रहता था, जो कि अब अभी मेरे कंप्यूटर में एट जी बी रैम पे है, तो आपके कंप्यूटर में four G B, six G B, eight G B जितने भी रैम है तो आप इस तरह देख सकते हो। तो इधर आप देख सकते हो जैसे कि मैं इसे रन करता हूँ, एंटर करता हूँ तो आप देख सकते हो five seventy eight, five seventy five, five seventy इतने तक मेमोरी हमारा वी एस कोड स्टूडियो में अभी जो कि कंज्यूम कर रहा है। तो इसे मैं जैसे रन करूँगा तो आप देख सकते हो जो कि है ना six twenty nine, six fifty seven, तो आप देख सकते हो सिक्स एटी सिक्स और सिक्स नाइन्टी टू। तो ये जो कि करीबन आप देख सकते हो सौ से डेढ़ सौ एम बी तक का मेमोरी जो कि कंज्यूम कर लिया है। तो आप देख सकते हो इतना मेमोरी ये कंज्यूम कर लिया। और अब ये चीज़ हमने जो कि रन किया, ये लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन के थ्रू हमने रन किया। अब ये चीज़ हम जनरेटर के थ्रू करते हैं। तो जनरेटर क्रिएट करना बहुत ही सिंपल है, जो कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया हुआ, तो लास्ट वीडियो अभी तक आपने नहीं देखा तो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो देख सकते हो। तो जो लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन के अंदर हम स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ करते हैं, तो इधर आपको यूज़ करना है पैरेंथेसिस, और स्टार्टिंग में भी पैरेंथेसिस लगाना है, एंडिंग में भी पैरेंथेसिस लगाना है। तो देख सकते हो मैंने स्टार्टिंग एंडिंग दोनों जगह मैंने पैरेंथेसिस लगा दिया, सेव करता हूँ और ऊपर वाले को मैं कमेंट कर देता हूँ। अब मैं आप देख सकते हो इधर जो कि हमारा हंड्रेड एम बी तक यूज़ हो रहा था V S, V S code studio, तो इधर मैं सेव करता हूँ। अब मैं इसे रन करता हूँ, तो जैसे मैं रन करूँगा तो इधर आप देख सकते हो फाइव सिक्सटी नाइन के करीब है। तो आप देख सकते हो जैसे मैं एंटर करता हूँ, एंटर करूँगा तो आप देख सकते हो, आप देख सकते हो कुछ बढ़ा ही नहीं, आपको सिक्स नाइन्टी टू तक गया नहीं, सिक्स हंड्रेड के ऊपर मतलब है ना हमारा टाइम लिया ही नहीं। आप देख सकते हो दस से पंद्रह एम बी में, दस से पंद्रह एम बी भी नहीं लिया रहेगा। और देख सकते हो ये हमारा सक्सेसफुली कोड रन हो गया, जो कि हमें ये जनरेटर यूज़ किया है। तो ये बहुत ही स्मूथली और बहुत ही फास्ट हुआ। अब हम बात करते हैं टाइम का, तो टाइम कितना कंज्यूम ले रहा है, मतलब टाइम कितना लग रहा है एक मतलब टाइम कितना लग रहा है लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन को रन होने में और जनरेटर को रन होने में, जो कि जनरेटर कॉम्प्रिहेंशन को रन होने में। तो इधर हम इंपोर्ट करते हैं जो कि टाइम मॉड्यूल होता है, इधर इंपोर्ट, तो इधर मैं वेरिएबल क्रिएट करता हूँ, उसके अंदर हम टाइम स्टोर कराएंगे, बाद में उस वेरिएबल को हम प्रिंट करा लेंगे। तो इधर तो इधर मैं टाइम वन नाम का वेरिएबल ले लेता हूँ, इधर मैं लिखता हूँ टाइम डॉट टाइम, और इधर आप देख सकते हो मैंने पैरेंथेसिस लगा दिया। तो ये हमने वेरिएबल जो भी टाइम रहेगा इसके अंदर स्टोर हो जाएगा अभी करंट टाइम, उसके बाद में फिर आप देख सकते हो इधर मैं टाइम टू नाम का वेरिएबल ले लेता हूँ, time two equal to time dot time, और उसके बाद में फिर जो करंट टाइम है वो टाइम टू के अंदर स्टोर हो जाएगा। इधर मैं प्रिंट करा देता हूँ, print time one minus time two. तो देख सकते हो ये मैंने प्रिंट करा दिया। तो time one minus time two, तो इसे आप एक ही लाइन में भी ऊपर कर सकते हो। तो इसे कैसे करना वो भी मैं आपको बता दूँ, जैसे कि मैं कमेंट कर देता हूँ और इधर देख सकते हो जैसे time, time dot time one लिखा है, इधर मैं लिख देता हूँ माइनस और जो कि हमारा टाइम वन, तो ये मैंने माइनस टाइम वन लिख दिया। और इधर मैं पैरेंथेसिस लगा देता हूँ, इधर भी मैं पैरेंथेसिस लगा देता हूँ और इधर मैं प्रिंट करा देता हूँ डायरेक्ट। तो ये हमारा एक लाइन में हो जाएगा कोड, ये हमने एक लाइन में कर दिया, तो ये छोटा कोड हो गया। तो आप देख सकते हो ये छोटा कोड कर दिया। अब मैं इसे सेव करता हूँ, तो आप देख सकते हो इसे मैं सेव करता हूँ, तो आप देख सकते हो उस टाइम का मैंने इधर प्रिंट करा दिया। और इधर आप देख सकते हो हमारा टास्क मैनेजर के अंदर इतना मेमोरी यूज़ हो रहा है। अभी आप देख सकते हो ये रैम इतना यूज़ हो रहा है, तो five seventy nine, five seventy six, five seventy five इतने करीब यूज़ हो रहा है। अब मैं इसे सेव करूँगा तो हमारा कितना सेकंड टाइम लगेगा, five second, four second, three second, two second, तो हमारा कैलकुलेट करके बता देगा। तो इधर मैं जैसे रन करता हूँ तो आप देख सकते हो ये अभी हमारा रन हो रहा है। इधर आप देख सकते हो six seventy six, six ninety तक हमारा रन, जो कि वन ट्वेंटी एम बी तक हमारा रैम यूज़ हुआ। और इधर फोर सेकेंड जो कि फोर एंड हाफ सेकंड हमारा जो कि इस लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन को यूज़ करके टाइम लगा रन होने में। और यही चीज़ हम जनरेटर को यूज़ करके करते हैं तो ऊपर वाले को पूरा कमेंट कर देते हैं। और इधर जो कि सेम टू सेम मैं टाइम नाम का वेरिएबल क्रिएट करता हूँ, टाइम वन और equal to time dot time function को कॉल करेंगे। इधर मैंने टाइम फंक्शन को यूज़ किया और बाद में फिर वापस से इधर प्रिंट कराऊंगा टाइम डॉट टाइम और बाद में पैरेंथेसिस यूज़ करूंगा और माइनस करूंगा जो कि ऊपर के टाइम के साथ में, तो टाइम वन के साथ में। तो ये हमारा हो गया। अब मैं जनरेटर को जो कि अनकमेंट कर देता हूँ, अब मैं सेव करता हूँ और रन करता हूँ। तो आप देख सकते हो ऊपर हमारा फोर सेकंड लगा था, इधर आप देख सकते हो मेमोरी यूसेज फाइव सेवेंटी सिक्स जो कि नॉर्मल में आ गया। और इधर मैं वापस से रन करता हूँ, तो जैसे मैं रन करूंगा तो आप देख सकते हो बहुत ही फास्ट हो गया, कुछ टाइम ही नहीं लगा और एकदम स्मूथली वर्क हो गया। तो मतलब इसमें क्या होता है कि मेमोरी में जो कंज्यूम करता है हर एक नंबर कंज्यूम कर रहा है, जैसे क्यूब हो रहा है एक नंबर, तो जितना मेमोरी अलोकेशन यूज़ किया तो वो मेमोरी डिलीट हो जाती है बैकग्राउंड में, वो बाद में फिर वापस से उसी जगह पर दूसरा नंबर जो कि वन हुआ, बाद में टू होएगा, बाद में थ्री होएगा, फोर होएगा, तो वो एक एक नंबर एक ही मेमोरी एलोकेशन पे जो कि रन होते रहते हैं। तो अलग अलग मेमोरी जो कि नहीं लेता है हर एक एक नंबर के लिए, तो जो कि लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन के अंदर अलग अलग मेमोरी यूज़ करता है, तो जिससे हमारा मेमोरी बहुत ज़्यादा यूज़ हो जाता है। पर इसके अंदर हमारा अलग अलग मेमोरी नहीं रहता, वो एक ही मेमोरी पे फटाफट बहुत ही फास्ट होता है सब प्रोग्राम।
तो एक ही मेमोरी पर होता है, जिससे हमारा बहुत ही स्मूथली और फास्ट जो भी सॉफ्टवेयर वगैरह क्रिएट करोगे जनरेटर के थ्रू स्मूथली वर्क करेगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया जनरेटर वर्सेस लिस्ट कॉम्प्रेशन के बारे में। पर दोनों को यूज़ करने का अलग अलग तरीका डिपेंड करता है आप कौन सा सॉफ्टवेयर बना रहे हो, कैसे आपको यूजर को प्रोवाइड करना और वो किस तरह यूज़ करेगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया। तो हम और भी चीज़ देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, इसका सोर्स कोड भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए, नीचे बेल आइकन उस पर भी क्लिक कर दीजिए, जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो thank you so much for watching this video.